नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके channel education for better tomorrow में। आज हम आपको बताने जा रहे हैं राज्य स्वास्थ्य समिति बिहार एनएचएम बिहार के द्वारा जो स्टाफ नर्स की वैकेंसी आई थी 4102 पदों के लिए, इसका कट ऑफ जो क्या जाने वाला है, expected cut off category wise बताएंगे हम आपको। और ये एग्ज़ाम 5 जुलाई 2021 को हुआ था, तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा पूरा डिटेल जानने के लिए। और हम आपको इसका जो एक्सपेक्टेड डेट ऑफ रिजल्ट है वो भी इस वीडियो में आपको बताने जा रहे हैं, तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। और उससे पहले चैनल पे जो नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर ले, ऐसे ही अपडेट्स भरी इन्फॉर्मेशन भरी वीडियोज पाते रहने के लिए, हमारे साथ जुड़े रहने के लिए। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें जिससे इन्फॉर्मेशन बाकी लोगों तक भी पहुंच सके, बाकी लोगों की भी हेल्प हो सके। तो ये जो विज्ञापन संख्या ग्यारह दो हज़ार बीस, इसमें स्टाफ नर्स की 4102 वैकेंसी आई थी, जिसमें सैलरी 20,000 पर मंथ है और क्वालिफिकेशन इसमें जीएनएम, बीएससी या post basic BSc nursing candidate होना चाहिए, जिनका REGISTRATION BNRC में at the time of joining होना चाहिए। अभी वो किसी भी स्टेट Nursing COUNCIL या इंडियन Nursing COUNCIL में रजिस्टर्ड थे, वो एलिजिबल थे इसको अप्लाई करने के लिए। ये हमने आपको ब्रीफ इन्फॉर्मेशन बताया इस वैकेंसी के बारे में। अब चलते हैं CATEGORY WISE CUTOFF बताते हैं। उससे पहले एक इम्पोर्टेंट बात ये है कि इस एग्ज़ाम को लगभग 30% कैंडिडेट ने ही अटेंड किया है, 30 से 35% कैंडिडेट ने सभी शिफ्ट को मिला के। फॉर एग्जांपल, अगर कुल 100 लोगों ने एग्ज़ाम देना था, 100 लोगों ने इस फॉर्म को फिल किया था, तो उसमें से सिर्फ 30 और 35 लोग ही एग्ज़ाम को देने आए जिन्होंने एग्ज़ाम को दिया है। तो अब इसके अकॉर्डिंग क्या होगा, कट ऑफ पे इसका इफेक्ट भी पड़ेगा, क्योंकि कट ऑफ निर्धारित होता है नंबर ऑफ़ सीट से, नंबर ऑफ़ कंपटीशन यानी नंबर ऑफ़ कैंडिडेट्स कितने अप्लाई कर रहे हैं और सीट्स कितनी हैं उसके ऊपर। तो इस बार कट ऑफ बहुत ही नीचे जाने वाला है, बहुत ही कम नंबर होगा कट ऑफ का। तो अनरिजर्व्ड जिसमें 1041 सीट थी, तो इनका कट ऑफ जाने वाला है 50 से 55 मार्क्स, जनरल के लिए 50 से 55 मार्क्स, जनरल फीमेल के लिए जो कट ऑफ जाएगा वो जाएगा 50 से 52 मार्क्स, 50 से 52 मार्क्स जनरल फीमेल के लिए कट ऑफ। ईडब्ल्यूएस के लिए जो कट ऑफ जाएगा वो जाएगा 48 टू 52, ईडब्ल्यूएस के लिए जो कट ऑफ जाएगा 48 टू 52, ईडब्ल्यूएस फीमेल के लिए 45 टू 50, ईडब्ल्यूएस फीमेल के लिए 45 टू 50। उसके बाद एमबीसी मेल, तो एमबीसी मेल के लिए भी 45 प्लस कट ऑफ जाएगा, 50 के नीचे रहेगा। एमबीसी फीमेल के लिए 42 से 45 के बीच में रहेगा कट ऑफ। ध्यान से सुनिएगा। अब एससी मेल, तो एससी मेल के लिए कट ऑफ 40% प्लस होगा, जिनको भी 40% मार्क्स आ जाएगा वो क्वालिफाई कर जाएंगे। एससी फीमेल, इनका भी 40 से पार होगा तो ये क्वालिफाई। बीसी भी 40, BC female 40, ST 40, ST female 40, WBC 40। तो 40 मार्क्स से ऊपर जिनका भी है इन कैटेगरी में वो इस लिस्ट में होंगे। अब हम आपको बताने जा रहे हैं कि इस लिस्ट का डिक्लेरेशन कब तक हो सकता है। तो जैसा कि हम राज्य स्वास्थ्य समिति के बाकी रिजल्ट्स को देख पा रहे हैं, उनमें काफ़ी ज़्यादा तेज़ी बरती जा रही है। तो इसका रिज़ल्ट जो डिक्लेयर होना है वो जुलाई में ही डिक्लेयर हो जाएगा। मोस्ट प्रोबेबली वो इसी वीक डिक्लेयर हो सकता है या फिर एंड ऑफ जुलाई तक डिक्लेयर होने के पूरे चांसेज है। मोर देन 95% आप इसको कह सकते हैं। किसी स्पेशल सर्कमस्टांसेज में ही ये डिले होगा, अदरवाइज़ ये इस वीक या फिर अगले एक दो वीक के अंदर रिजल्ट जो है वो डिक्लेयर कर दिया जाएगा। कैंडिडेट्स के नाम जो शॉर्ट लिस्टेड किए जाएंगे। आगे हम जब ये रिजल्ट डिक्लेयर होगा तब हम आपको अपडेट करेंगे और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बारे में भी बताएंगे कि क्या है उसका प्रोसेस, कब है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, क्या-क्या प्रिपरेशन करनी है आपको, इन सब के बारे में हम आपको बताएंगे। उससे पहले चैनल पे जो नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसे ही अपडेट्स भरी इन्फॉर्मेशन भरी वीडियोज़ पाते रहने के लिए, ताकि आपको सारा नोटिफिकेशन मिलता रहे। और मैं उन लोगों के लिए एक इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन बता दूं जिन्होंने अभी तक BNRC में REGISTRATION नहीं कराया है, तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, वहां से आप जाके प्रोसेस देखिए कि कैसे अप्लाई करना है। पूरा प्रोसेस बहुत ही शॉर्ट में बताया गया है, 3-4 मिनट में, और उस प्रोसेस के अकॉर्डिंग आप अपना BNRC REGISTRATION कर सकते हैं। और रिजल्ट के साथ साथ आपका प्रोविजनल आ जाएगा, उसके बाद आपको एक्सटेंशन मिल जाता है, तो विद इन 6 मंथ आपको सबमिट करना होता है रिजल्ट। तो इस प्रोसेस के अकॉर्डिंग आप अपना BNRC भी जल्दी से जल्दी करा लीजिए। जिनको लगता है कि उनके इतने कट ऑफ के अंदर जो है, जो अभी बताया मैंने एक्सपेक्टेड कट ऑफ, उसमें उनका मार्क्स आ सकता है, तो अपना REGISTRATION का प्रोसीजर स्टार्ट कर दीजिए। मुझे पता है कि आप लोग सेलेक्ट हो रहे हैं, अंदर ही अंदर खुश हो रहे हैं, तो REGISTRATION जल्दी करा लीजिए जिससे आपको सिलेक्शन प्रोसेस में कोई भी दिक्कत ना हो। तो ऐसे ही अपडेट्स भरी इन्फॉर्मेशन भरी वीडियोज़ पाते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करिए जिससे इन्फॉर्मेशन बाकी लोगों तक भी पहुंच सके, बाकी लोगों की भी हेल्प हो सके। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।